नेहरू नगर के सभासद जितेंद्र यादव की पत्नी अर्चना, बेटी अक्षिता व बेटा हनु पर पेट्रोल डालकर किराएदार सिपाही उषा के पति Avnish Prajapati ने आग लगा दी थी। रिपोर्ट के अनुसार दीवारों में थूकने से मना करने और सफाई रखने के लिए कहने पर सिपाही का पति नाराज था। उसने इसी नाराजगी में मकान मालिक सभासद की पत्नी व बच्चों की हत्या कर दी। क्या था पूरा मामला, आइए जानते हैं विस्तार से। नमस्कार दोस्तों, मैं विवेक कुमार, आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है आपके और हमारे चैनल Crime ki kahani के नए एपिसोड में। सबसे पहले आपके प्यार के लिए शुक्रिया कि आप मेरे वीडियो को पसंद करते हैं, लेकिन अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की कहानी शुरू करते हैं। कानपुर शहर से 30 किलोमीटर दूर एक बड़ा कस्बा है अकबरपुर। यह जिले के अंतर्गत आता है। तहसील व जिला मुख्यालय होने के कारण कस्बे में हर रोज चहल पहल रहती है। इस नगर से होकर स्वर्णिम चतुर्भुज राष्ट्रीय मार्ग जाता है, जो पूर्व में कानपुर, पटना, हावड़ा तथा पश्चिम में आगरा, दिल्ली से जुड़ा है। इस नगर में एक ऐतिहासिक तालाब भी है जो शुक्ल तालाब के नाम से जाना जाता है। शुक्ल तालाब ऐतिहासिक वास्तुकारी का नायाब नमूना है। बताया जाता है कि सन 1553 में बादशाह अकबर के नवरत्नों में से एक बीरबल ने शीतल शुक्ल को इस क्षेत्र का दीवान नियुक्त किया था। दीवान शीतल शुक्ल ने सन 1578 में इस ऐतिहासिक तालाब को बनवाया था। इसी अकबरपुर कस्बे के जवाहर नगर मोहल्ले में सभासद जितेंद्र यादव अपने परिवार के साथ रहते थे। उनके परिवार में पत्नी अर्चना यादव के अलावा बेटी अक्षिता पाँच वर्ष तथा बेटा हनु डेढ़ वर्ष का था। जितेंद्र के पिता कैलाश नाथ यादव भी साथ रहते थे। वह पुलिस में दरोगा थे, लेकिन अब रिटायर हो चुके हैं। जितेंद्र यादव की आर्थिक स्थिति मजबूत थी। उनका अपना बहुमंजिला आलीशान मकान था। जितेंद्र यादव की पत्नी अर्चना यादव पढ़ी लिखी महिला थी। वह नगर के रामगंज मोहल्ला स्थित प्राइमरी पाठशाला में सहायक शिक्षिका थी, जबकि जितेंद्र यादव समाजवादी पार्टी के सक्रिय सदस्य थे। दो साल पहले उन्होंने निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में सभासद का चुनाव लड़ा था और जीत हासिल की थी। वर्तमान में वह जवाहर नगर वार्ड चौदह से सभासद है।
जितेंद्र यादव का अपने मकान के भूतल पर कार्यालय था, साथ ही पिता कैलाश नाथ यादव रहते थे, जबकि भूतल पर जितेंद्र अपनी पत्नी अर्चना व बच्चों के साथ रहते थे। मकान के दूसरी और तीसरी मंजिल पर चार किराएदार रहते थे, जिनमें दो महिला पुलिसकर्मी अनीता व उषा प्रजापति थीं। मकान की देखरेख व किराया वसूली का काम कैलाश नाथ यादव करते थे। उषा का पति Avnish Prajapati मूल रूप से प्रयागराज जनपद के फूलपुर का रहने वाला था। महिला constable Usha पहले प्रयागराज में तैनात थी। उसके साथ उसका पति भी रहता था। अवनीश वहां लैब टेक्नीशियन था, लेकिन लॉकडाउन लगने के कारण मई 2020 में उसकी लैब बंद हो गई थी। उषा का ट्रांसफर भी प्रयागराज से कानपुर देहात जनपद के थाना अकबरपुर में हो गया था। उसके बाद वह पति अवनीश के साथ अकबरपुर कस्बे में सभासद जितेंद्र यादव के मकान में किराए पर रहने लगी थी। उषा की शादी Avnish Prajapati के साथ चार साल पहले हुई थी। चार साल बीत जाने के बाद भी उषा मां नहीं बन सकी थी। इससे उसका बेरोजगार पति अवनीश टेंशन में रहता था। अवनीश घर में ही पड़ा रहता था। उसका काम केवल इतना था कि वह पत्नी उषा को ड्यूटी पर अकबरपुर कोतवाली स्कूटर से छोड़ आता था और ड्यूटी समाप्त होने पर घर ले आता था। उषा पुलिसकर्मी होने के बावजूद जितनी सरल स्वभाव की थी, उसका पति बेरोजगार होते हुए भी उतने ही कठोर स्वभाव का था। अवनीश की न तो किसी अन्य किराएदार से पटती थी और न मकान मालिक से। हाँ, वह सभासद जितेंद्र यादव से जरूर भय खाता था। जितेंद्र की पत्नी अर्चना यादव तो उसे फूटी आंख नहीं सुहाती थी। सभासद की पत्नी अर्चना यादव तथा उषा के पति Avnish Prajapati के बीच पटरी नहीं बैठती थी। दोनों के बीच अक्सर तनाव बना रहता था। तनाव का पहला कारण यह था कि अवनीश साफ सफाई से नहीं रहता था। वह मकान में भी गंदगी फैलाता रहता था। अर्चना यादव शिक्षिका थीं। वह खुद भी साफ सफाई से रहती थीं और मकान में रहने वाले अन्य किराएदारों को भी साफ सफाई से रहने को कहती थीं। अन्य किराएदार तो अर्चना के सुझाव पर अमल करते थे, लेकिन अवनीश नहीं करता था। वह गुटखा और पान खाने का शौकीन था। पान खाकर उसकी पीक कमरे के बाहर ही थूक देता था। कमरे के अंदर की साफ सफाई का कूड़ा भी बाहर जमा कर देता था, जो हवा में उड़कर पूरे फ्लोर पर फैल जाता था। तनाव का दूसरा कारण अवनीश की बेशर्मी थी। उसकी नज़र में खोट था। वह अर्चना को घूर घूर कर देखता था।
उसे देखकर वह कभी मुस्करा देता तो कभी कमेंट कस देता। उसकी हरकतों से अर्चना गुस्सा करती तो कहता, अर्चना भाभी, जब तुम गुस्सा करती हो तो तुम्हारा चेहरा गुलाब जैसा लाल हो जाता है और गुलाब मुझे बहुत पसंद है। अर्चना ने अवनीश की हरकतों और गंदगी फैलाने की शिकायत अपने ससुर कैलाश नाथ यादव से की तो उन्होंने अवनीश को डांटा फटकारा और कमरा खाली करने को कह दिया। लेकिन अवनीश की पत्नी Usha ने बीच में पड़कर मामले को शांत कर दिया। Usha प्रजापति ने मामला भले ही शांत कर दिया था, लेकिन अर्चना की शिकायत ने अवनीश के मन में नफरत के बीज बो दिए थे। वह मन ही मन उससे नफरत करने लगा था। अर्चना अपने बच्चों को भी अवनीश से दूर रखती थी। दरअसल Usha की कोई संतान नहीं थी। अर्चना को डर था कि गोद भरने के लिए कहीं Usha व अवनीश उसके बच्चों पर कोई टोना टोटका न कर दें। एक रोज अर्चना किसी काम से छत पर जा रही थी। वह पहली मंजिल पर पहुंची तो अवनीश के कमरे के अंदर बाहर कूड़ा बिखरा देखा। इस पर उसने गुस्से में कहा, अवनीश कुत्ता भी पूंछ से जगह साफ करके बैठता है, लेकिन तुम तो उससे भी गए गुजरे हो जो गंदगी में पैर फैलाए बैठे हो। अर्चना की बात सुनकर अवनीश का गुस्सा बढ़ गया, भाभी मैं कुत्ता नहीं इंसान हूँ, मुझे कुत्ता मत बनाओ। आप मकान मालकिन हैं, लेकिन इतना हक नहीं है कि आप मुझे कुत्ता कहें। आज तो मैं किसी तरह आपकी बात बर्दाश्त कर रहा हूँ, लेकिन आइंदा नहीं करूँगा। इस बार अर्चना ने अपने सभासद पति जितेंद्र से अवनीश की शिकायत की। इस पर सभासद ने अवनीश को खूब फटकार लगाई, साथ ही चेतावनी भी दी कि अगर उसे मकान में रहना है तो सफाई का पूरा ध्यान रखना होगा, वरना मकान खाली कर दो। अर्चना द्वारा बार बार शिकायत करने से अवनीश के मन में नफरत और बढ़ गई। उसे लगने लगा कि अर्चना जानबूझकर किराएदारों के सामने उसकी बेइज्जती करती है। उसके मन में प्रतिशोध की ज्वाला भड़कने लगी। वह बेइज्जती का बदला लेने की सोचने लगा। 28 फरवरी 2021 की सुबह अवनीश ने पान की पीक कमरे के बाहर थूक दिया। पीक की गंदगी को लेकर अर्चना और अवनीश में जमकर तूतू मैमै हुई। Usha ने किसी तरह पति को समझाकर शांत किया और गंदगी साफ कर दिया। झगड़ा करने के बाद अवनीश दिन भर कमरे में पड़ा रहा और अर्चना को सबक सिखाने की सोचता रहा। आखिर उसने एक बेहद खतरनाक योजना बना लिया। रात आठ बजे अवनीश अपनी पत्नी Usha को अकबरपुर कोतवाली छोड़ने गया। वहां से लौटते समय उसने पेट्रोल पंप से एक बोतल में आधा लीटर पेट्रोल लिया और वापस घर लौट आया। उसने ऊपर नीचे घूमकर पूरे मकान का जायजा लिया। ग्राउंड फ्लोर स्थित कार्यालय में सभासद जितेंद्र यादव क्षेत्रीय लोगों के साथ क्षेत्र की समस्याओं के संबंध में बातचीत कर रहे थे। कैलाश नाथ भी अपने कमरे में थे। जायजा लेने के बाद अवनीश पहली मंजिल पर आया।
वहां अर्चना यादव रसोई में थी। पास में उनकी पाँच साल की बेटी अक्षिता तथा अठारह माह का बेटा हनु भी बैठा था। अर्चना खाना पका रही थीं, जबकि दोनों बच्चे खेल रहे थे। इस बीच सिपाही अनीता कोई सामान मांगने अर्चना के पास आई, फिर वापस अपने कमरे में चली गई। सही मौका देखकर अवनीश अपने कमरे में गया और वहां से पेट्रोल भरी बोतल ले आया। फिर वह रसोई में पहुंचा और पीछे से अर्चना यादव व उसके बच्चों पर पेट्रोल उड़ेल दिया। उस समय गैस जल रही थी। पेट्रोल पड़ते ही गैस ने आग पकड़ लिया। अर्चना व उसके बच्चे धू धू कर जलने लगे। आग की लपटों से घिरी अर्चना चीखी तो महिला सिपाही अनीता ने दरवाजा खोला। सामने का खौफनाक मंजर देखकर वह सहम गई। वह उसे बचाने को आगे बढ़ी तो अवनीश ने उस पर वार कर दिया। अनीता चीखने चिल्लाने लगी। भूतल पर सभासद जितेंद्र यादव साथियों सहित मौजूद थे। उन्होंने चीख पुकार सुनी तो पिता कैलाश नाथ व अन्य लोगों के साथ भूतल पर पहुंचे और आग की लपटों से घिरी पत्नी अर्चना व बच्चों के ऊपर कंबल डालकर आग बुझाई। इसी बीच पकड़े जाने के डर से अवनीश भागा और केबल के सहारे नीचे आ गया। घर के बाहर सभासद की स्कॉर्पियो कार खड़ी थी। उसने उसे भी जलाने का प्रयास किया। इसी बीच सभासद के साथियों ने उसे दौड़ाया तो वह भागने लगा। भागते समय सड़क पार करते हुए वह मिनी ट्रक की चपेट में आ गया। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया और उपचार हेतु सरकारी अस्पताल पहुंचा दिया। इधर सभासद जितेंद्र यादव ने गंभीर रूप से जली पत्नी और दोनों बच्चों को अपनी कार से प्राइवेट अस्पताल राजावत पहुंचाया, लेकिन डॉक्टरों ने उनकी गंभीर हालत देखकर जिला अस्पताल रेफर कर दिया। सभासद के पिता कैलाश नाथ यादव ने घटना की सूचना पुलिस व प्रशासनिक अधिकारियों को दी तो हड़कंप मच गया। कुछ ही देर में कोतवाल Tulsi Ram Pandey, DSP Sandeep Singh, SP Keshav Kumar Chaudhary, ASP Ghanshyam Chaurasia तथा डीएम दिनेश चंद्र जिला अस्पताल पहुंच गए। उन्होंने सभासद जितेंद्र यादव को धैर्य बंधाया और हर संभव मदद का आश्वासन दिया। चूंकि अर्चना की हालत नाजुक थी, इसलिए जिलाधिकारी दिनेश चंद्र ने अर्चना का बयान दर्ज कराने के लिए एसडीएम संजय कुशवाहा को जिला अस्पताल बुलवा लिया। संजय कुशवाहा ने अर्चना का बयान दर्ज किया। अर्चना ने कहा कि किराएदार अवनीश ने पेट्रोल डालकर उसे और उसके दोनों मासूम बच्चों को जलाया है। जिला अस्पताल में अर्चना व उसके बच्चों की हालत बिगड़ी तो डॉक्टरों ने उन्हें कानपुर शहर के उर्सला अस्पताल में रेफर कर दिया। उर्सला अस्पताल में रात 11 बजे जितेंद्र के मासूम बेटे हनु ने दम तोड़ दिया। रात एक बजे बेटी अक्षिता की भी सांसें थम गईं। उसके बाद चार बजे अर्चना ने भी उर्सला अस्पताल में आखिरी सांस लिया। इसके बाद तो परिवार में कोहराम मच गया।
जितेंद्र पत्नी व मासूम बच्चों का शव देखकर बिलख पड़े। अर्चना की मां व भाई भी आंसू बहाने लगे। पहली मार्च को सभासद जितेंद्र यादव की पत्नी अर्चना यादव व उसके मासूम बच्चों को किराएदार अवनीश द्वारा जिंदा जलाने की खबर अकबरपुर कस्बे में फैली तो सनसनी फैल गई। चूंकि मामला सभासद के परिवार का था, उनके सैकड़ों समर्थक थे। उपद्रव की आशंका से पुलिस अधिकारियों ने अकबरपुर कस्बे में भारी पुलिस बल तैनात कर दिया। इधर अर्चना व उसके बच्चों की मौत की खबर अकबरपुर कोतवाल तुलसीराम पांडेय को मिली तो उन्होंने अवनीश व उसकी पत्नी Usha की सुरक्षा बढ़ा दिया। उन्होंने अवनीश को अस्पताल से डिस्चार्ज कराकर अपनी कस्टडी में ले लिया। सभासद जितेंद्र यादव की तहरीर पर कोतवाल तुलसीराम पांडेय ने धारा 326 बटा 302 के तहत Avnish Prajapati के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कर उसे बंदी बना लिया। रिपोर्ट दर्ज होने के बाद डीएसपी संदीप सिंह ने अभियुक्त अवनीश से घटना के संबंध में पूछताछ की तथा उसका बयान दर्ज किया। पुलिस अधिकारियों ने घटनास्थल का भी बारीकी से निरीक्षण किया तथा साक्ष्य जुटाए। 2 मार्च 2021 को नगरवासियों ने मृतकों की आत्माओं की शांति के लिए कैंडल मार्च निकाला और अंडर ब्रिज के नीचे उनकी फोटो पर पुष्प अर्पित किए। अनेक युवकों के हाथों में हस्तलिखित तख्तियां थीं। उनकी मांग थी कि हत्यारे को फांसी की सजा मिले। युवक सीबीआई जांच की भी मांग कर रहे थे। उनको शक था कि इस साजिश में कुछ और लोग भी शामिल हैं, जिनका पर्दाफाश होना जरूरी है। 3 मार्च 2021 को पुलिस ने अभियुक्त Avnish Prajapati को कानपुर देहात की माती कोर्ट में मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया, जहां से उसे जिला जेल भेज दिया गया। सभासद जितेंद्र यादव और उनके पिता इस हृदय विदारक घटना से बेहद दुखी हैं। जितेंद्र यादव से दर्द साझा किया गया तो वह फफक पड़े, बोले, किस पर भरोसा करूं? चंद मिनटों में ही हमारा सब कुछ खत्म हो गया। किराएदार ऐसा कर सकता है, कभी सोचा नहीं था। अवनीश ने मेरे परिवार को योजना बनाकर जलाया है। बदले की आग में उसने हमारी दुनिया ही उजाड़ डाली। कहानी को लास्ट तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद। इस कहानी के बारे में अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ऐसी ही अपराध की सच्ची कहानियों के लिए हमारे चैनल Crime ki kahani को सब्सक्राइब कर लीजिए। कहानी को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।